हे अगस्तेव देव, तीस पच्छी महाधेव राज हंक्षारू का राजा वाहरा, मान शरोबर्मा अने एक हंक्षा का साथ जल क्रिडा करीर अनुवाईपृति देव अबसर्मा विश्णुलाई ठुलो बेगली आयको देखी, राज हंक्षारूप महाधेव राजा वाहरा वाहरा, इस्तो बेगली माखा के काम परेर आयो, तीमिलाई के कस्टा आयी लागो बना, इती महाधेव को आग्या वचाने सुनी विश्णु भरुड गाट वरली, दन्धावत प्रणाम करेर बोले, है शूर, अजुर यता आये पची, अजुर को रूग धारन गरी, जालंधर पार्वतिलाई चलना गैलाज मंगेच, रा पार्वतिली मलाई चलना जालंधर आये चा भन्नित आपाई, तीहां नवसेर कसाईली, नदेखने इस्तान मा लुक अजुर को अजुर को आपाई, अनि मा गयर सारा विष्टार मा बुजी, मिया आये कौँ, अब, मा गयर तेसकी स्त्री म्रिंधा को पति बरता धर्म नास पार्वेर आऊँचु, इद्धी मिश्णो को बचन सुनी, माधेब राज हुशक को रूप छाडी, आखनो रूप ध धारन गरी, कोदली राता, राता आखा पारी, आज्या गर्वेर विष्णु, तेसो हो बने, मा अब, कैलास जाँचु, तेमी ब्रिंधा कहा गयर तेसको पति ब्रता धर्म नास पारेर आऊँचु, तेस पापिष्ट जालन धरलाई, नमारे चाडने चाई, बंदै, युक्त भाहेर विष्णु लाई, पठाई आपो कैलास परम, मा पारवते लुखी रायको इस्थान आपो पुण भाहे, अनी, मा अधेव आउनो भाहे को देखेरा, पावोध होई, नंडवोध करेरा हे स्वादिन, बंदै, जाघंदर आयको सारा ब्रिंधा ता बरना गरे अनी, मा अधे भाग्या गर्णुचा, फेप ने, मौ त्यो पापिष्ट जालंधारलाई नमारी चारदीन, विष्णु प्रिंधा को सत्य डगाउना गएगा चर्म, उनी, आउना असाथ युद्या गरेर तिसलाई मारने चो, बंदै, गोरी संखर दुबई जाना गुरा ग जालंधार रूप विष्णु आये को देखेर, ब्रिंधाली स्वामी आये भनी, पाहु धई, मित्र लगेर बसाली, आनी, शोदी, हे स्वामी, अजोर, भारवतिलाई चलना जाना भाये को, के गरेर आप भाये, भारवति, मौ बंदा, कतिंगी सुन्दारी रही चिन, अन्न एती सुनी, जालंधार रूप विष्णु बंदाशान, हे ब्रिंधा, पारवतिलाई चलना न सक्किने रही चिन, कि मौ पारवतिको गहर बित्र जाना खोज़ला, रोखामा बसेका, द्वारपालाई देखे, डरायेर परके, एशरी, कुरा गर्दा, गर्दै ब्रिंधाली, यो मेरो स्वामी, महिना, विष्णु मलाई चलना मेरा स्वामी को रूप धारण गरेर, आहे क्या रहे चलना बनी जानी, अब मैले केई युक्ति गर्दू परे बनी, आउ भाव कटांग छेले विष्णु लाई, बसमा बारेर बनेन, हे स्वामी, मा केई कुरा बंदा छो, भजर मान्मा मुँचा की मान्मा, ये दी, सुनेर विष्णु ले जे भने बनी मान्ने चु, बनी बाचा गरे चाके विची मुल्ने भनेन, विशेश कुरा केई भईन, केबल मन्न आय सम्मा एही बशीर अनुहला मने, विष्णु लाई कोठामा थुने आपो आरके घारमा भाईर बशी रहें, अहीले आवलान भनेर प्रतिक्ष्याग गर्दा परतिछामा चार दिन बिते, तैपनी ब्रिंदा परके ना, अने विष्णु चिन्ता गरन लागे, अब मा येसे ही गरी बशी रहें मने कती दिन बसने, जाओ मने भाचा आरी सके कचु, उता माहधे के भन्नु भला भन्ने चिन्ता अलग गईचा, कसरी यावाट उमकने, इत्या दी तर्क बितर्क गरी रहेचा, अने के गरन सामर्थे ठी, उता माहधेवले विष्णु गईको इत्तिका दीन भई सक्यो, तैपनी कीना फरके ना, अने ध्यान द्रिस्टिले, विचार गरी बार विष्णु गईका विष्णु लाई पसेले चली थुनी रहे की रहेचा, येदी वनी माया भारा युटा अतेंत सुन्दर सुर बर्षक को बिच्चुक, उत्पन्न गरी उसलाई बन्न भयो हे विच्चुक, तैमी अन्त पुर को जालन धर्गो घार गएर, इच्छा आम द सरासर जालन धर्गो घर पुगी, विच्च्चाम देए वनी, अनी बिंदाली जाल वाट हेरींडर अतेंत रामरो योगी देखी, इस्तो रामरो अलोगीक योगीत मैली आज सम्मा देखेगी थी, मेरो घरमा भागन पनी कहिले आये को थिये न, इस्तो नभीन योगीलाई व विच्चाम देखेगी विच्चाम देखेगी विच्चाम देखेगी विच्चाम देखेगी देखेगी विच्चाम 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 देखेगी दे अरू कहीं चाहिन ना किबल ते मिले पोठामा थुनी राखेको लाई बाक्त चु ते योटा देऊ योगी को बाचान सुहेर ब्रिंदा मनमने विचार गरना लागे अब क्ये गरू येश योगीले छाल गरेर बाचा बन्ना नो गलाई मागें नदे बाचा हारेंच जे भएपनी बाचा हानू अनुची धो विश्थू विचार गरेर उठामा थुनी राईको जालंधर रूब विश्णुलाई बाहिर लियाएर योगीलाई जिम्मा लगाई दे ये शरी विश्णु विश्णुलाई साथ मा लेर योगी बाहिर निश्की अंतर द्यान भई कैलाई स्पुगेर शिपजिलाई सारा गुलाई शुनाई येता विश्णु बाहिर आये पची मनमा अनेक तर्कना गरना लागे विश्णु ब्रिंदाको सत्य डगाउना आयेको उसेली ने छली इतिका दिन सम्वत पुणेर रागे मा देवले की मननु भई होला इत्यादी चिंता गर्दै गरुड मा चडेर कैलाई स्पुगेर विश्णु कैलाई समा जादा गरुड उडेको चरको सब्दली जालांधर मुर्चा बाट जागेर केको सब्दों भनी मिचार गर्दा विश्णुली कैलाईसको चर्चा गरीर अधार आयेचन अता बारबतिलाई चल्लम कठिन मात्र वईन असम्म पनीर आयेच अब यहां नवसों भरे जाओ भनेर जालांधर आपनों भार गर्यों उतार विश्णु माहदेव सामुन्य गएर प्रणाम गरी एक तीर बशी उफी रहे विश्णु तिरह इहर माहदेव ले आज्यां भयो है विश्णु तेमी ब्रेंदा को सत्ते डगाउन गएका इतिका दिन सम्म तेहां के गरी रहो आपनों काम अर्थाद इसको तेसको सत्ते डगाउन सक्यों की सक्यों नौ माहदेव का इस्तो बचन सुनेर विश्णु बिंती गरदेशन ए सम्मु अजुर को आज्याले मा गए तार बिरंदाले चली मा फरकेर नाय सम्म कोठामाई बशी रहनों मनी प्रत्यज्या गराई मलाई थुनेर आपू बाहर निच्की वो आवली मनेर बस्ता बस्ता कयों दिर मिती बाचा आरेको र प्रत्यज्या गरेग होनाले त्यां बटा निच्कन नसकेर बची रहेको थी बची युटा योगी को साथ लगाई चाडी थी र अजुर को दस्चल गरना आजिर कही इस्टो बचन सुने माहदेवले प्रह्मा हिंद्र आदी तेतीच कोटी देवताय एक्ष्या, गंदर्व, किन्णार, नंदी, रेंगी, चतु, सस्टी योगीने भूज, प्रेट, पिसाज, राक्षे सबई जम्नागरी आख्या पयाई ये देवता हो ती मिहरु गायर पापिष्ट जालन धरलाई मारेरा आओ इती शीवजी को बचन सुनी, देवता हरु अउस मनेर तयार बाई, ननी शीवजी ले नारद मुनिराई डाकी हे मुनी, तीमी गयर जालन धरलाई, तीमी शीता लडाई गरन, समस्त देवता हरु आउन लापे का छन, तीमी संग्राम को तयारी गर, बनी, तयार गर बनी दि आउसार नारजी ततकाल जालन धर को भार जान भाई, हे मुनी, यता जव कैलास भाट जालन धर आपनो गहर गयो, तब बिद्धाले स्वामी आई को देखेर, पाउ दोय, इत्र लगेर, मसालिन रस्वधिन हे स्वामी, पारवतिलाई चलन जान भाई को के भायो, अनी, जाल अनिद्ध्य रूप देखना साथ, मेरो ओस अराई मुर्चा परेर बनिमा, डाले को थी, पची जेद आयोर मा उठेर इरधा पारवति कता गईन, की जानन सकीनर घर मरगेराई, इत्र आपना स्वामी को बचन सुनी, रिन्दा बन्दाचिन हे स्वामी, तपाई यहाँ बाट हेडे पची, बिश्मुले तपाई को रूप दारन गरी, मलाई चन नाये दरा मैले, चिनेर निके दीन समा पोठामा थुनी राथे किति, पची युटा अनवट विप्चु का आयेर बाग्दा बिश्मुलाई देर पठाई, इत्र आपने दिस्त्रीको बचन सुनी, जालंधर रिशाई हे प्रिए, तेशो होबने मा पारवतिलाई नचले चाड़ फेरी जान्चु बंदाई, जालंधर घार बाट निश्कनूर चिवजीको आग्याले, आयेका नारद मनी टुप्रिक का फूल एके इसाथ मैं, अनि नारद जिले सोधी हे जालंधर, तेमी कहा जाना हेलेका, उसले बनियो मा बेक्च्या भांगना हेलेको, तब नारद जिले फेरी बने हे जालंधर, मित्या कुरा कीने मनी रहेका छोगा, तेमी जाना लागेगो मनी ले जानी सके, पारवतिलाई चलना हेलेका, चुना, तेमी शित लडाई गर्न, ब्रह्माधी शकल देवदारो आउन बयार भई, खबर दिना मलाई पठाहेका, अब तेमी, अन्त कता अब तेर जाना पठ्टी नालागेर, आपना फोजर सस्त्र अस्त्र ले, संग्राम को तयारी गर, यदी, नारद मुनी को कुरा सुनी, थीसो भय, गरे भरकांचु बनी, आपनी पत्नी लाई, नारद सित भय को सबै, खब बुजाई, आपमा संग्राम जान्चु, तेमी भर आपना समस्त सेना जम्मा गरी, देवताहरु सित रडाई गरना कैलासु बनी, नारद जिले कैलासमा पुगी जालंदर सित भय का सब गुरा सिवजिलाई, विन्ती चडाई, देशपची महादेब, प्रह्मा, विष्णू, इंद्र, यम, आदी, सकला देवताहरु महादेब को आग्या पाउन साथ समस्त देवताहरु नाना तरहका बाजाब जाई, चिंग नाद गरदै, प्रलै कालको मेग जाई गरजन दै गरजन दै गैलासमाटाहरी, बाटोमा दुबई तरफका छेनाका, जम्मका भेट भयर, महेंकर संग्राम आरंब भयुगी देवत अस्त्र अस्त्र प्रहार करी, तरहर तिनको प्रहार ले जालन भरलाई, कही आले गर न सकी पुले प्रहार गरेका सस्त्र अस्त्र ले सत्र को केई आने घर्ण न सकी को देखी रे दिवतारू मनमा दिक्क माने आपना आपना सस्त्र अस्त्र जेखी चुपचा बहे तब बैकुन नाध विश्न रिशाई पंच धन्य संख बदाई कोम दकी गधा प्रहार गरे तेस गधाले जालन धरलाई छुदई चुए ना अनि दिवराज इंद्र रिशाई बजर प्रहार गरे तेसले पनी कही गरन सकी ना जालन धरले नटेरी त्रेण समान मानेर चुपच भुलागी रहे तेती हुना पनी दिवताहर ले चास्त्र प्रहार गरना चाड़े का थे ना आखिरिमा मिश्न भगवान ले अब इस्तो चालले केई कोना सकताई ना पनी माधेव का गईर हे जागदी शोर आमीली जालन धरलाय मारन सकताई ना तपाई बिना तेसलाय मारन अरुको शक्ती पनी चाई दे अब तपाईले नहीं संग्राम मा जानू परियो इधी विश्नु को बचन सुनी माधी भग्या करना हुन्च एई विश्नु जालन धर की श्तरी प्रियन्ठाको पती ब्रता धर्म लिगर्दा जालन धरलाय कसेली पनी मारन सकताई ना अथ तिमी आपनो मायाली चोपी जालन धरगारू धारन गरी अंत पुरिना गईर पती ब्रता धर्म नस्टाग पारे राओ मुँग वहर तेस पापिस्टलाई मार देचु। विदी शीव जीको आग्या सुनी विश्णु उतिहामाटा विदा भई तुरूंत चालन्धर को रूप धारन करी। बाया हात्मा त्रिसुली ताइने हातले डमरू गजाई आखनु मायाले छोपी अंत प्रमार। जालन्धर को घार पुगेरा। बेश धारी जालन्धर आये को देखी ब्रिंदाले हात पाउ द्रीन दा कोठामा लगेरा। आसन्ना बसालेर सोदिन हे स्वागे। मादेव सिद्ध युद्ध घरना जानु आखनु माया को क्ये गरेरा आउनु माया। इती सुनेरा। बेश धारी विश्णु आक्तियां गर्दसन हे प्रिये। मादेव सिद्ध को युद्ध मा धकाई मारना बनी विश्राम गरना आये को। भोक लागी रहेक छो के खाने कुरा लिया। इती सुनना साथ ब्रिंदाले 84 बिंजन तयार पारी। भोजन गराईन अनी रात परे पची ब्रिंदा संग अनेक तरह का बारतालाब गरेर। दिशको पती बरता धर्म नस्ट बारी दी। रात बिते पची जालन धरको रूम साडी आपनो शुरू। चार बाहु संका चक्रा गधा पदम धारन गरी दर्शन दी। त्यूदी खेर ब्रिंदा रिशाई हे पापिष्ट बिष्णु। तिमीली कपट गरेर वेर। पती बरता धर्म नस्ट बारी दी। अनिन अनि विश्णु आख्या गर्न हुँँचा हे ब्रिंदा। जालन धरलाई शिवजीले हीजई मारी सकी। अब तिमीली मौ वैकुंटको अधिपधी आयेको नारेन जस्तो लाई स्वामी पाये पची। तिमीलाई कीको चिन्ता। तिमी पत्याउन नो भने एक चिन पची समसार पाउने चुन। भने नाना तरहसिदा ब्रिंदा लाई पुजाउँदा भने। उपन एन्तु मंगलम्व सकल जगत मंगलालय स्रिमान दिनकर किरण निवोधित नवनालिन दल निवेच्छन कृष्ण काले बर्षतु परजन्य कृथिवी सस्य सालिनी देशो यम्छो वरहितो ब्रहना संतु निर्भया। अपुत्रा पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पौत्रिना निर्धना सदना संतु जीवन्तु सरदम्सतं। तत्रेव गंगा यमुनाच तत्र गोदावरी सिन्धु सर स्वतेच तिर्थानि सर्वानि वसंति तत्र यत्राचु तोदार कथा प्रसंगह या कुंदिन्दु तुशारहार धबला या सुब्रवस्त्रावृता या वीनावरदंडमंडितकरा या स्वेतपस्दमासना या ब्रम्हाचुत संकरप्रवृतिवे देवैसदावन्दिता सामांपातु सरश्वती भगवते नीसे सजाड्या पहा। काये नबाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्धात्मनावा प्रकृति स्वभावात। करोमी अधियत शकलं परस्मै नारा यणायेति समर परियतत। ओम स्री सुस्थानी माता की जय श्री सुस्थानी माता की जय श्री नेपाल जननी की जय। कर दो साफ कर दोस्थानी माता की जय।